नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं troponin blood test के बारे में। सिंपल सी ब्लड टेस्ट है Troponin test, मगर Troponin test से बहुत महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलता है। तो Troponin test क्या है, इसका normal range क्या होना चाहिए, एबनॉर्मल वैल्यू मतलब ज़्यादा या कम होने से क्या इंडिकेशन होता है, सारे के सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं Troponin test के बारे में। पहले बात करते हैं Troponin test के पर्पस क्या है। To detect heart muscle damage, मतलब हार्ट रिलेटेड जब भी आप, आप ये ट्रोपोनिन नाम को देखेंगे या फिर Troponin test आपको प्रिस्क्राइब किया गया तो आप जान लो कि हार्ट रिलेटेड कोई बीमारी है आपकी, तो वहाँ पे हार्ट रिलेटेड बीमारी को जानकारी लेने के लिए Troponin test किया जाता है। हार्ट एक मसल है, basically heart is nothing but a muscle, और उसको रेगुलेट करता है हमारे brain with nerve impulse. Nerve impulse से जरिए हार्ट मसल जो है रेगुलेट होता है, ब्लड को पंप करता है, शरीर के अलग अलग हिस्सों में ब्लड को पहुंचा देता है, उससे अलग अलग टिश्यूज़ को ऑक्सीजन मिलता है और बाकी अलग अलग न्यूट्रिएंट्स मिलता है, उससे वो नरिश रहता है और ठीक ठाक काम करता है। अब हार्ट मसल अगर वीक हो जाए, डैमेज हो जाए, हार्ट डैमेज के कारण वो मसल जब डिग्रेड होता है, वो डिग्रेड होने के बाद ये प्रोटीन रिलीज करता है, उसका नाम होता है troponin. Troponin एक प्रोटीन है जो हार्ट मसल डिग्रेडेशन के बाद ही ब्लड स्ट्रीम में आ जाता है। तो जब भी अगर किसी की ब्लड स्ट्रीम में troponin ज़्यादा पाएगा तो, तो मतलब क्या होता है, तो मतलब ये होता है कि हार्ट में कुछ डैमेज है, हार्ट मसल डैमेज हो चुका है या फिर डैमेज हो रहा है, ठीक है। तो हार्ट हेल्थ चेक करने के लिए, risk of heart attack check करने के लिए हम Troponin test करते हैं। इसके बाद बात करते हैं कैसे ये ब्लड टेस्ट किया जाता है। सिंपल सी ब्लड टेस्ट है, आपके हाथों की वेन से ब्लड लिया जाएगा विद नीडल एंड सीरिंज, फिर उसको लेबोरेटरी में टेस्ट किया जाएगा कि उस ब्लड में कितना troponin मौजूद है, बस। उसके बाद बात करते हैं normal range की। तो what is the normal range of troponin? देखो यहाँ पे बात करें troponin i, तो उसका normal range होना चाहिए 0.03 नैनोग्राम्स पर मिलीलीटर, एनजी पर एमएल, 0.03 बहुत ही कम होना चाहिए, ठीक है। और troponin t, दो, दो यहाँ पर अलग अलग चीजें आते हैं, troponin I and troponin T. Troponin T आता है लेस देन 0.01 नैनोग्राम पर मिलीलीटर। दो प्रकार के troponin आते हैं। एबनॉर्मल वैल्यू क्या इंडिकेट करता है, इसके बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। एलिवेटेड लेवल्स ऑफ troponin, किसी भी प्रकार के troponin हो अगर इसके लेवल ज़्यादा पाए जाते हैं ब्लड में तो उससे क्या इंडिकेशन मिलता है, मिलता है हार्ट मसल डैमेज। इसका मतलब है किसी भी तरीके से किसी भी प्रकार से आपके हार्ट में चोट आया है, दिल पे चोट आया है, उस, उसके कारण वो हार्ट मसल में डैमेज आया है। डैमेज आने के कारण ही troponin ब्लड में बढ़ता है। heart attack, आपको हो सकता है कि एक्यूट heart attack हुआ है अभी के अभी या फिर कुछ दिनों पहले, उसके चलते भी ब्लड में troponin की मात्रा ज़्यादा, या फिर अदर कार्डियक कंडीशन, किसी भी प्रकार के कार्डियक कंडीशन हो उसमें troponin ब्लड में ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज इंडिकेशन मिलता है। Higher level generally indicate a greater severity of damage, मतलब जितना ज्यादा troponin मिलता है ब्लड में इसका मतलब है उतना ही ज्यादा आपकी हार्ट मसल में डैमेज आया है।
तो जब भी हार्ट की बीमारी होती है, लोगों ने ईसीजी करना होता है, लोग ईसीजी करते हैं, सही बात है, उसमें रिदम के बारे में पता चलता है कि हार्ट के रिदम कैसा है। मगर उसके साथ साथ troponin test along with ECG along with troponin test echocardiography is equally important. आपको ईसीजी से कुछ नहीं पता चलेगा रिगार्डिंग हार्ट के स्ट्रक्चर एंड शेप कैसे काम कर रहा है, वो इकोकार्डियोग्राफी से पता चलेगा, जो कि कलर डॉपलर कर सकते हो आप। और उसके साथ साथ हमें जो करना है वो है troponin की एनालिसिस। Troponin की एनालिसिस बहुत ही सिंपल है, ब्लड टेस्ट से ये मालूम चल जाता है। तो ये होता है Troponin test के बारे में डिटेल्स, Troponin test का पर्पस, कैसे Troponin test किया जाता है, Troponin test normal range और Troponin test ज़्यादा होने से, troponin की वैल्यू ब्लड में ज़्यादा होने से क्या इंडिकेशन मिलता है, सारे के सारे डिटेल्स। आशा करते हैं वीडियो हेल्पफुल है। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.